हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बालाजी लर्निंग सेंटर में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम आप लोगों को जो बीम के जोन extra bar के बारे में बताएंगे, ठीक है दोस्तों। तो इससे रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज हैं आप लोग कमेंट कर सकते हो आप मुझे, और वैसे तो कोई क्वेरी रहेगी नहीं आपकी अगर इस वीडियो को आप अंत तक देखते हैं तो, ठीक है। तो दोस्तों बिना स्किप किए हुए आप मेरे साथ अंत तक बने रहिए और चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे इस टाइप के सारे वीडियोज़ आप तक पहुंचते रहें, ठीक है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये मैंने एक ड्रॉ कर रखा है और ये हमारा कॉलम है और ये इंटरमीडिएट कॉलम है, यानी कि ये इंड कॉलम है और ये इंटरमीडिएट या दो कॉलम है, और ये हमारी जो है वो बीम है, ठीक है दोस्तों। अब बीम में वैसे तो नॉर्मल जो रिइंफोर्समेंट होता है, मैंने एक लास्ट वीडियो में आप लोगों को रिइंफोर्समेंट के बारे में बताया है, लेंथ कैसे निकाली जाती है पूरा डिटेल में दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग वहां से देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो आज हम जोन और extra bar के बारे में बात करते हैं। बीम को हम बेसिकली तीन जोन में डिवाइड करते हैं, फर्स्ट जोन, मीडियम जोन या sorry first zone, middle zone और सेकंड जोन, ठीक है दोस्तों। तो हम इसे तीन जोन में डिवाइड करते हैं। जोन में क्यों डिवाइड करते हैं ये भी मैं बता रहा हूँ। एक्चुअली होता क्या है दोस्तों कि जैसे बीम है, मान लीजिए बीम है और इसे अगर ऐसे ही अगर इस पे ये लोड पड़ता है, ठीक है, मान लीजिए कि ये ऐसे लोड पड़ता है, तो मैं ये जो ऊपर दिखा रहा हूँ ये नीचे का सरफेस है, यानी कि टेंशन जोन जो है, टेंशन जोन वो इसके सिंपली सपोर्टेड बीम पे नीचे बनेगा। यानी कि कुछ अगर हम ग्राफ की बात करें, ठीक है दोस्तों, लोड की बात करें तो इसका कुछ बेंडिंग मोमेंट जो होता है, जैसे तो कुछ ऐसा बनता है ना सिंपली सपोर्टेड का, अगर ये लोड है तो, ठीक है दोस्तों। तो क्या क्या फ़र्क पड़ता है, हमें क्यों नीड पड़ती है कि हम इसे बीम को जोन में डिवाइड करें? तो बेसिकली हम इसे, क्योंकि ये कोलैप्स ना हो इसलिए हम तीन जोन में इसे डिवाइड करके रीइंफोर्समेंट करते हैं। सिर्फ इसलिए क्या होता है कि हम अगर एक्स्ट्रा बार्स प्रोवाइड कराते हैं तो हमारे कोलैप्सन के चार्जेस चांसेस बहुत कम रह जाते रहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो पहला जोन क्या होता है, हमें टॉप extra bar प्रोवाइड कराना होता है पहले जोन में और सेकंड जोन में, दोनों जोन में हमें टॉप extra bar प्रोवाइड करना होता है। तो टॉप extra bar की लेंथ कैसे निकालें और वैल्यू कितनी होती है, तो वैल्यू ये होती है IS code के अकॉर्डिंग एल डी, ठीक है, यानी कि डेवलपमेंट डेवलपमेंट लेंथ, ठीक है, या एल बाई थ्री, ठीक है दोस्तों। ये इससे हमेशा टॉप बार की लेंथ ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि डेवलपमेंट लेंथ की से ज़्यादा हमेशा होनी चाहिए। तो डेवलपमेंट लेंथ IS code के अकॉर्डिंग कितनी वेरी करती है, फोर्टी टू फिफ्टी डी, ठीक। डी क्या होता है, डाया बार, ठीक है, या इसे आप मेन बार बोल सकते हो, यानी कि डाया ऑफ मेन बार जो होता है वो डी होता है। मान लीजिए कि छोटा सा एग्जांपल है, अगर आ, हमने बीम में 12 एम एम का आ, बार प्रोवाइड कराया है तो फिर हमें एल डी कितना हो जाएगा, मान लीजिए फोर्टी इंटू ट्वेल्व, तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी एट एम एम। तो यानी कि length of bar, extra bar की कितनी लेंथ हो जाएगी, extra bar, extra top bar length कितनी हो जाएगी, sorry forty eight, four eighty plus ये लेंथ, यानी कि जो यहाँ से यहाँ तक है फोर एट्टी ना, तो ये जो एक्स्ट्रा और मतलब इनर साइड जाता है तो इसमें क्या होता है, कॉलम साइज माइनस कवर कर देते हैं बस, कॉलम साइज माइनस कवर। अब कॉलम साइज कैसे डिवाइड मतलब डिसाइड करते हैं, मान लीजिए कि अगर आप जिस फेस में आप बीम प्रोवाइड कर रहे हो, आपका ये फेस अगर बी है तो फिर बी माइनस कवर करेंगे। अगर आप मान लीजिए कि लेंथ के अपोजिट डायरेक्शन पे ही करेंगे तो बी माइनस कवर ही होगा। ठीक है दोस्तों, अगर ये तो हो गया हमारा टॉप extra bar की वैल्यू। अब एल, एल हमारा क्या होता है, क्लियर स्पैन ऑफ, तो या तो इसकी वैल्यू हम एल डी रखें या फिर एल बाई थ्री रखें। ठीक है दोस्तों, अब अगर हम बात करते हैं सेम ऐसे ही सेकंड जोन में भी होता, अगर बात करें बॉटम extra bar की, तो बॉटम extra bar क्या होता है कि जो दोनों जोन के बाद बचता है, ठीक है, यानी कि टू डी लेंथ इधर से सब्ट्रैक्ट करेंगे, टू डी इधर से करेंगे, अगर जो बीच बीच में पोर्शन बचेगा उस पोर्शन में हम बॉटम extra bar प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है दोस्तों, ओके। अब ये हुक हम देख रहे हैं सारे extra bar में हम एक हुक मोड़ देते हैं, तो इसे आप टेन एम टेन डी ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये I S code के अकॉर्डिंग होता है कि टेन डी हम इसे कंसीडर कर, करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब अगर हम बात करते हैं इंटरमीडिएट कॉलम की, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो ये टॉप extra bar प्रोवाइड कराया गया है, ठीक है दोस्तों, जो कि अगर ये बीम इधर कंटिन्यू है तो फिर ये इंटरमीडिएट कॉलम हुआ। ठीक है, इंटरमीडिएट कॉलम में तो फिर क्या करेंगे, जितना इधर इधर कितना ले रहे थे हम एल डी, और फिर ये कितना ले रहे थे एल डी। ठीक है, तो अगर हम इस इस extra bar की वैल्यू निकालना चाहें या लेंथ निकालना चाहें तो इसके लिए जो कैलकुलेशन होगा, लाइट शायद कम है, आप एक सेकंड रुकिएगा आप लोग, तो दोस्तों अगर हम इस टॉप extra bar की वैल्यू निकालें तो क्या हो जाएगा, लेंथ कितनी हो जाएगी, टू इंटू एल डी, ठीक है, यानी कि एक वन एल डी इधर वन एल डी इधर, प्लस साइज ऑफ कॉलम या विद ऑफ कॉलम, ठीक है दोस्तों, आप साइज कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। अब प्लस आप इसे टेन डी ऐड कर सकते हो, नहीं भी कंसीडर करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे, तो टू इंटू टेन डी, ठीक है दोस्तों। अब एक चीज़ और इसमें आप ये समझ लीजिए कि साइज कैसे हम डिसाइड करेंगे, इससे कोई भी कंफ्यूजन आपको ना रहे। साइज़ कैसे डिसाइड करें, मान लीजिए कि ये बीम है और अगर मान लीजिए कि आपका ये फेस आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, जो इसके पैरेलल फेस या परपेंडिकुलर फेस होगा उसको हम ऐड करेंगे, यानी कि अगर बी है, ठीक है, अगर मान लीजिए कि बी कॉलम हमारा ये है, ठीक है, और सॉरी कॉलम साइज़ ये है, सॉरी अगर मान लीजिए कॉलम साइज़ ये है और अगर बीम हम इधर से ला रहे हैं और इधर ये कंटिन्यू हो रही है, ठीक है दोस्तों, तो फिर हम ये फेस लेंगे, अगर ये हाइट है या डेप्थ है, ठीक है, डेप्थ है तो डेप्थ ले लेंगे। तो ये होता है हमारा कॉलम साइज़, हम इससे कवर माइनस करेंगे, जबकि इंटरमीडिएट में हमें कवर माइनस करना ही नहीं है, ठीक है दोस्तों। ये तो हमें सिर्फ और सिर्फ एक्सटर एक, मतलब एक्सटर्नल कॉलम या एंड कॉलम पे ही हमें माइनस करते हैं, क्योंकि हमें इसका कवर कंसीडर करना रहता है, ठीक है दोस्तों। तो ये अगर वीडियो आप लोगों को समझ में आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन को भी दबा लीजिए। और साथ ही साथ में सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट ज़रूर बात है ये कि आप लोग कमेंट किया करिए प्लीज़। आप कमेंट करेंगे अगर किसी टॉपिक को लेकर के, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है दोस्तों। और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ कोई तो हमें देख रहा है, यानी कि हम जिसे समझा रहे हैं वो हमें देख रहा है, तो फिर हम अपनी मेहनत, अगर आप लाइक करते हो तो एक लाइक तो बनता है ना, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।